दोस्तो आज हम बात करेंगे पच्छिमिंगाल की राजधानी कोलकाता के बारे में तो चलिए जानते हैं कि कोलकाता में घूमने लाइक दस सबसे खूबसूरत जगों के बारे में तो चलिए शुरुआत करते हैं नमबर वन से कोलकाता के सबसे खूबसूरत चर्च में से एक है कोलकाता शहर में बना ये चर्च इतिहासिक प्रेमियों के लिए एक खास जगह है नमबर दो पर है निको पार्क सन 1991 में बन कर तयार हुआ ये एक खूबसूरत पार्क है इस पार्क में सभी उम्र के लोगों के लिए कुछ न कुछ बना हुआ है और इसलिए ये जगह कोलकाता में सबसे अच्छा पिकनिक स्पोर्ट माना जाता है नमबर तीन पर है इको टोरिजम पार्क तकरीबन 480 एकड जमीन पर फैली ये खूबसूरत जगह कोलकाता शहर के सबसे अच्छी इस्थानों में से एक इस्थान है इस पार्क में पेरपोदे की खूबसूरती भी देखी जा सकती है शहर के भीर भार से दूर तनहा और आराम दे वक्त बिताने के लिए ये एक बहुत ही खूबसूरत जगह है नमबर चार पर है इंडियन म्यूजियम कुलकाता शहर में बना ये म्यूजियम भारत का सबसे बड़ा म्यूजियम है और साथ ही साथ इस म्यूजियम को दुनिया का सबसे पुराना म्यूजियम माना जाता है लोग यहाँ पर इतिहासिक चीजों को करीब से जान सकते हैं साथ ही साथ तारीख से जुड़ी बहुत सारी चीजों को इस म्यूजियम में देख सकते हैं नमबर पाच पर है बिरला पलानीटोरियम ये खूबसूरत जगए कुलकाता सिटी के बीचो बीच इस्थित है। ये शांदार पलानीटोरियम की इस्तापना पंडिक जवाहलाल नहरू ने करवाई थी। जो भारत में मौझूद तीन पलानीटोरियम में से एक गिना जाता है। यहां पर शो को देखने के लिए दूर दूर से प्रेमी और प्रेमे काका काफी भीव रहती है। नमबर च्छे पर है बिलूर मट ये कोलकाता की एक अनुखी जगह है जो एक नदी के किनारे बना हुआ है। इस मट की इस्ताफना स्वामी विवेक आनंदजी ने करवाई थी। तक्रीबन ये मट चालिस एकर जमीन पर फैली हुई है। जहां पर काफी सारे लोग साधना के लिए आते हैं। लोग यहां पर स्वामी विवेक आनंदजी की समाधी को भी देख सकते हैं। नमबर साथ पर है साइंस सीटी। इस खुबसूरत जगह का निर्मान 1990 में हुआ था जो देश का सबसे बड़ा साइंस पार्क माना जाता है। छोटे बच्चों और पड़ेमी के लिए ये जगह किसी जन्नस से कम नहीं। इस पार्क में हर तरह की चीजों को देखी जा सकती है। कोलकाता का ये साइंस पार्क सुभह 9 बजे से रात 9 बजे तक खुला रहता है। नमबर 8 पर है हावडा ब्रीज। ब्रीटिश काल में बना ये ब्रीज कोलकाता की एक अलग ही पहचान बन चुकी है। जो पूरे देश में सबसे बड़ा और खतरनाक ब्रीज माना जाता है। जहाँ पर बहुत सारे फिल्मों और स्रियलों की शुटिंग की गई हैं और होती रहती है। नमबर 9 पर है दक्षी निस्वर काली मंदिर। पच्चिम मिंगाल की राजधानी कोलकाता सिटी की ये सबसे बड़ी मंदिर है। और ये मंदिर तकलीबन पांसो एकर जमीन पर फैली हुई है। नमबर 10 पर है विक्टोरिया मीमोरियल। ये कलकाता की सबसे लोग पिरिये और सबसे खुबसूरत जगए मानी जाती है। इसमें शाही परिवार के लोगों की कुछ तस्वेर देखी जा सकती है। ये खुबसूरत जगए हावरा रेलवे इस्टिशन से महस 8 किलो मीटर दूरी पर इस्तित है